हेलो फ्रेंड हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज मौन बहुत ही टेस्टी नास्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जो हम दो चीज से बना कर तयार करेंगे उसके लिए मैंने ये दो आलू ले लिए आलू को मैंने छील लिया है और छील कर धोकर मैंने साफ कर लिए अब हम इन आलू की कटिंग कर लेंगे अब इस तरह हम इनके पीस बना कर तयार करेंगे आलू आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको नास्ता बनाना है उसी हिसाब से कम जादा आलू कर सकते हैं ये मैंने दो आलू ले लिए हैं इन आलू के हमें छोटे छो कैस नहीं बनाने हैं इसी तरह मैं दोनों यको काठ कर तयार कर लूगी वहमारे कट चुके हैं, मैंने ये भोयदी हैं और अधर मैंने एक भगोना लेलिया, इस पर मैंने पानी गरम होने रख तया अब हम की एस में आलू छोड़ देंगे औरर मेडियम कर देंगे और आलू ओबल देंगे आलू जब हमारे ओबल जाएं गे तब हम इने आलू हमारे ओबल चुके हैं अब हम इने ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे देखो आलू बहुत अच्छी तरह से उवल गए हैं हमें इतने ही आलू उबालने हैं आलू हमारे ठंडे हो चुके हैं अब हम एक चलनी ले लेंगे और उन में इन आलू को पलट लेंगे जो भी हमारा एस्टरा पाणी होगा वो निचोड जाएगा इस तरह मैं चान कर और आलू तैयार कर लोंगे आलू हमारे बिल्कुल निचोड चके है इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है इसी छलनी में हम इन आलू को एक चम्मच की साइता से भूल लेंगे आलू हमाने बिल्कुल तयार कर ली है इस तरह आलू हमें तयार करने है इसमें हमें बिल्कुल भी गांट आलू को में नहीं होना चाहिए बहुत बरी एक आलू हमें इस नास्ते को चाहिए अब मैंने ये अरा रोट ले लिया है अरा रोट मैं पहले चार चम्मच डालूंगी फिर देखूंगी अगर और पड़ेगा तो और डालूंगी और एक चम्मच मैंने ये मैदा ले ली है अब इन सब को हम खूब अच्छी तरह मिला लेंगे अगर कम लगेगा तो अरा रोट हम डालेंगे मैदा हम नहीं डालेंगे मैदा हम इतनी ही रखेंगे वो आलू पे डिपेंट करता है कि कितना अरा रोट लगेगा अब इस तरह मैं खुब अच्छी तरह मिला लूँगी अरा रोट मैंने दो चमच और डालिया था और ये बहुत अच्छा डो बनकर तयार हो गया अब मैं इसमें हलका सर नमक डालूँगी इस डो को हम बहुत चिखना चाहिए और चिकना ही मैं बना कर तयार करूँगी अब हलका सर नमक टार कर इसे मिला लूँगी खूब अच्छी तरह नमक मैंने मिला लिया है अब मैं इसकी पीस बनाऊँगी अब इस तरह मैंने पीस बना लिये हैं इसमें मेरे पाच पीस बनी हैं अब इस तरह हम इसकी चिकनी लोईयां बना कर तयार कर लेंगे यह बहुत ही कम टाइम में और कम सामान में बनकर तयार हो जाएगा हमारा नास्ता अब इस तरह के मुझे एक पतला पतला रोल बना कर तयार करना है यह मैंने बन कर तयार है अब हम इसकी कटिंग कर लिए हमें कटिंग बरावर पीस में ही करनी है यह मैंने चार पीस बना लिया है अब हम इसे थोड़ी सी डिजाइन देंगे इस तरह से हम इस चम्मस से दोनों तरफ से हलके हांसे ही दवाना है जादा टाइट हांसे नहीं दवाना है यह हमारा इस तरह का नास्ता बनकर तयार होगा देखने में बहुत सुंदर लगेगा लोग आप से पूछेंगे कि यह नास्ता आपने कैसे बनाया है इसी तरह मैं सारे नास्ते को बना कर तयार करूंगी और बाकई में इतना टेश्टी नास्ता बनकर तयार हुआ था कि सभी ने बहुत तारीफ करी थी कि नास्ता बहुत अच्छा बनाया और कम टाइम में कम सामान में नास्ता बनकर तयार हो गया था अब इस तरह ही मैं सारे पीस बना कर तयार कर लूँगे मेरा सारा नास्ता बन कर तयार है देखने में कितना सुन्दर लग रहा है बहुत सुन्दर लग रहा है और अब मैंने एक कड़ाई ले लिए कड़ाई में मैंने दो गलास पाने करम होने रख दिया है और एक चमच मैंने ओयल लगा लिया इस ओयल को हम खुब अच्छी तरह मिला देंगे जिससे सारे पानी में मिल जाए अब जो हमने नास्ता तयार करा है वो इसमें छोड़ देंगे एक एक करके ही हमें सारा नास्ता छोड़ना है एक साथ नहीं पलटना है अब इस तरह सारा नास्ता मैंने छोड़ दिया है अब हम इसे एक ओवाल आने तक इसका इंतिजार करेंगे ओवाल आ गया है सारा नास्ता हमारा उपर आ गया है तो नास्ता हमारा बहुत अच्छी तरह से ओवल कर तयार है अब हम इस छलनी से इसे निकाल लेंगे हमें एक एक पीस करके निकालना है नहीं तो ये नास्ता तूट भी सकता है क्यों अभी गरम है धंडा होने के बाद ये नास्ता बिलकुल नहीं तूटेगा जैसा है वैसा ही रहेगा इसी तरह में सारा नास्ता निकाल लूँगे अब इधर मैंने एक कड़ाई ले लिये कड़ाई में मैंने एक चमच ओयल लगा लिया है और पांच मैंने लेसन की कलियां लिये जो बारीक बारीक काट लिये अब इन्हें हम हलका सा ब्राउन कर लेंगे अब मैंने तीन हरी मिर्च लिये हैं बीच मैं से चीर लिए Goodness इन्हें बी हमने डाल दिया अगर आप भचों के लिए बना रहे हैं और कम तीका खाना पसंद करते हैं तो आप उसे कम भी कर सकते हैं अब मैंने टमाटो केचप ले लिया है तीन चम्मच मैंने ये डाल लिया है और एक चम्मच मैंने सोया सोस ले लिया है और एक चम्मच मैंने विनीगर ले लिया है और एक चम्मच ही मैंने चीनी लिया अब जो पानी हमारा बचा हुआ था नास्ता का वो ले लिया है एक कटोरी और इसमें एक चम्मच मैंने कस्मीरी मिर्च डाल ली है एक चोथाई चमच मेने कुटी हुई मिर्च डाल लिया है और हल्का सा नमक डाल लिया है नमक हमें कम ही डालना है कि नमक हमने पहले भी IQ कर चुके हैं अब इस तरह हम यह gravy पका लेंगे gravy हमारी पक चुकी है अब इसमें हमने हरा प्याज काटकर डाल दिया है इससे और अच्छा टेस्ट आएगा ग्रेवी पकर तयार है अब हम इसे में नास्तर डाल देंगे नास्ते को हमें हलके हाँ से ही डालना है पैसे ये नास्ता हमारा तूटेगा नहीं फिर भी हमें सापधानी से ये एक एक करके छुटाना है क्यों हमने इसमें ओइल लगा रखा है तो ये तूटेगा तो है नहीं बस इसी तरह हम नास्ते को आराम से छुटा लेंगे अब हमारा जो और है गया नास्ता बोवीश में डाल देंगे हलका सा हम इसे पका लेंगे नास्ता बनकर तयार है बहुत ही टेस्टी नास्ता बना है अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना सेयर करना और चैनल को सस्क्राइब करना और हमें कमेंट करके जरूर बताना कि हमारा नास्ता आपको कैसा लगा चलो चलते हैं कल हम आपसे पूराइब